समस्त सुधीजनों को नमस्कार। संस्कृत विद्या के क्षेत्र में, भारतीय विद्या के क्षेत्र में, साहित्य समालोचन के क्षेत्र में हमारे देश में कई पीढ़ियाँ सुधी पंडितों की, विद्वानों की, अध्येताओं की सक्रिय हैं। एक पीढ़ी तो आयु की दृष्टि से यदि गणना करें तो पचहत्तर वर्ष से ऊपर के वयोवृद्ध जनों की है, ज्ञानवृद्ध जनों की है। इसमें कई प्रकांड पंडित संस्कृत के हमारे समय के गिने जा सकते हैं। अनेक समीक्षक धुरंधर गिने जा सकते हैं। ऐसे कई लोगों को मैं जानता हूँ, जिन भाषाओं में कम से कम मैं लिखता, पढ़ता और अध्ययन करता हूँ, उनमें संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी के क्षेत्र में जो हमारे लिए आलोक स्तंभ हैं। उम्र की दृष्टि से तो मेरी भी गिनती उसी में की जाएगी, यद्यपि ऐसे आलोक स्तंभों से प्रकाश प्राप्त करने वाला मैं अपने आप को मानता हूँ। दूसरों के लिए आलोक स्तंभ नहीं। एक पीढ़ी ऐसे ज्ञानवृद्ध जनों की है। उसके बाद साठ से पचहत्तर वर्ष के आयु के सुधी पंडितों की, समीक्षकों की पीढ़ी है। इसमें भी मेरे परिचय वृत्त में अनेक प्रकांड पंडित हैं, उनसे भी चर्चाएँ खूब होती हैं, सीखने को मिलता है। उसके नीचे पैंतालीस से साठ वर्ष के आयु के पंडितों की पीढ़ी है। पैंतालीस से साठ वर्ष के बीच के बहुत संभावनाशील गुणीजनों की, संभावनाशील विद्वानों की, कवियों की और साहित्य समीक्षकों की, पंडितों की एक पीढ़ी है। इसमें भी मेरे परिचय वृत्त में अनेक अच्छे ज्ञानी विद्वान विद्वान व्यक्ति हैं, जिनमें कि महिलाएँ भी सम्मिलित हो सकती हैं। और उसके नीचे एक पीढ़ी बीस वर्ष से पैंतालीस वर्ष के बीच की आयु के युवा पंडितों की, समीक्षकों की है। इनमें कई तेजस्वी, प्रखर प्रतिभाशाली लोग हैं। इसलिए मेरे लिए तो यह साहित्य, शास्त्र, परंपरा और विद्या के क्षेत्र में बहुत बड़ी संभावनाओं का समय है। मैं ऐसा कुछ निराश नहीं होता हूँ कि शास्त्र परंपराएँ खत्म हो रही हैं और ह्रास हो रहा है, मुझे ऐसा नहीं लगता। क्योंकि जहाँ मैं जाता हूँ, कई पीढ़ियों में बहुत अच्छा काम करने वाले इन, इन चारों पीढ़ियों में 20 से 45 वर्ष के बीच के युवा पंडित, 45 से 60 वर्ष के बीच के कुछ प्रौढ़ वयस्क के प्रबुद्ध समीक्षक पंडित जन और 60 से 75 वर्ष के बीच के परिपक्व बुद्धि वाले अदिति जन, 75 से 90 वर्ष के बीच के, इनमें तो बहुत ही प्रेरणा पुरुष मेरे हैं, कई भी भी हैं, कुछ देखते देखते चले गए। आचार्य रेवा प्रसाद द्विवेदी चले गए, पंडित बच्चूलाल अवस्थी चले गए, बड़े बड़े पंडित जिनका सानिध्य मिला पिछले कुछ वर्षों में चले गए, पर कुछ अभी भी हैं। तो ये हमारे लिए बहुत सौभाग्य का समय है। उससे भी अधिक सौभाग्य का समय यह है कि कुछ ये जो 20 से 45 की आयु के वर्ग की पीढ़ी है, आयु वर्ग की पीढ़ी है, और 45 से 60 वर्ष के बीच की पीढ़ी है, यह नई संभावनाओं के साथ नई दिशाओं में काम कर रही है और उनसे संपर्क होता रहता है, जितना हो सकता है हम दिशा निर्देश भी करते हैं। उनमें आगे अच्छा काम करेंगे ये लोग, ऐसा विश्वास उनके काम को देख करके होता है। यह पृष्ठभूमि के रूप में मैं कह रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि दो पुस्तकें मुझे प्राप्त हुई हैं। उसमें एक पुस्तक यह भाषा दर्शन पर है। भाषा दर्शन शीर्षक से यह पुस्तक है और सर्वेश मिश्र और आशीषकुमार तिवारी इन्होंने यह संपादित की है। सर्वेश मिश्र काशी हिंदू विश्वविद्यालय से स्नातक और परास्नातक हैं और काव्यशास्त्र, भाषा विज्ञान और व्याकरण के अध्येता हैं, लिखते रहते हैं। आशीषकुमार तिवारी केंद्रीय विश्वविद्यालय दक्षिण बिहार तथा काशी हिंदू विश्वविद्यालय से पढ़े हैं और इनकी भी काव्यशास्त्र, भाषा दर्शन, व्याकरण और संस्कृत साहित्य में रुचि है। दोनों ही युवा विद्वान ये हैं। इन्होंने यह पुस्तक संपादित की है। अच्छे आकार की पुस्तक यह है, लगभग 400 पृष्ठों की है और विनयशील हैं इसके संपादक दोनों। यह अच्छा गुण है। जितने लेखक हैं इस पुस्तक के, उनके नाम मुख पृष्ठ पर ही दे दिए हैं और <clears throat> उसके नीचे संपादक के रूप में अपने नाम दिए हैं। कमलेश दत्त त्रिपाठी और Radhavallabh Tripathi अर्थात मैं, पांडे शशिभूषण शीतांशु, धर्मदत्त चतुर्वेदी, सुद्युम्न आचार्य, रविंद्र कुमार पाठक, जयशंकर लाल त्रिपाठी, देवेंद्र नाथ तिवारी, रामकीर्ति शुक्ल, माधव जनार्दन रटाटे, प्रसन्न कुमार चौधरी, वैकुंठनाथ शुक्ल, इतने लोगों के इसमें लेख संकलित किए गए हैं। और ऐसा लगता है कि दोनों ही संपादकों को, सर्वेश मिश्र तथा आशीषकुमार तिवारी को, भारतीय भाषा दर्शन को प्रतिष्ठित करने की सच्ची चिंता है और तत्परता से उन्होंने भारतीय भाषा दर्शन पर सामग्री संचित की है। प्रलेख प्रकाशन से यह पुस्तक छपी है। पाँच सौ निन्यानवे रुपया इसका दाम है। प्रलेख प्रकाशन मुंबई महाराष्ट्र जिसमें मुख्य कार्यालय है और गाजियाबाद में दिल्ली में भी उसका कार्यालय है प्रलेख। इस पुस्तक में एक और अच्छी बात जो मुझे लगी, दोनों ही संपादकों से मैं मिल चुका हूँ और दोनों के बहुत आग्रह करने पर मैंने भी अपना लेख भेज दिया था, यद्यपि वह एकदम नया लेख मेरा नहीं है, पर भर्तृहरि के वाक्य पदीयम को समझना ये दोनों चाहते हैं और इस नाते आचार्य कमलेश दत्त त्रिपाठी के सानिध्य में ये लोग रहे। कमलेश दत्त त्रिपाठी जी से इन्होंने कुछ सीखा समझा भी है और कमलेश दत्त त्रिपाठी का आशीर्वचन इसमें आरंभ में है। ये आशीर्वचन जो है यह अपने आप में सुंदर प्राक कथन है। ये भर्तृहरि के वाक्य पदीयम का एक संक्षिप्त विहगावलोकन भी इसमें है और टी आर वी मूर्ति ने जो उन्नीस सौ सड़सठ में कहा था कि बीसवीं शताब्दी के आरंभ में पश्चिम के साथ हमारे संवाद का माध्यम बौद्ध धर्म, दर्शन और वेदांत था। पचास के लगभग कश्मीरी शैव दर्शन ने पश्चिम के विद्वानों को आकर्षित किया, लेकिन अब इक्कीसवीं शताब्दी में पश्चिम से संवाद का माध्यम वाक्यपदीयम होगा। निश्चित रूप से बहुत महत्वपूर्ण निष्कर्ष है टी आर वी मूर्ति का। और कमलेश दत्त त्रिपाठी न केवल वाक्यपदीयम के अच्छे अध्येता रहे हैं, पश्चिम में जो चिंतन मनन हो रहा है और जो विकास हो रहा है भारतीय अध्ययन को लेकर के, उस पर भी वे अच्छी पकड़ रखते हैं। बौद्ध दर्शन में जो भाषा विषयक विमर्श हुआ है उसकी खबर लेते हुए महाभाष्य पतंजलि का और फिर वाक्य पदीयम, इन इन सब के सिद्धांतों का निचोड़।
कमलेश दत्त त्रिपाठी जी ने आशीर्वचन के नाम से जो उपोद्घात लिखा है, इसमें प्रस्तुत किया है। ये अपने आप, यह लगभग ऐसा लगता है कि उन्होंने यदि इसी पुस्तक के लिए लिखा है जैसा मुझे लगता है तो अंतिम यह लेख उनका है, क्योंकि ये उस समय भी मैंने उनके दर्शन किए थे, उसके कुछ महीने बाद ही वे हमें छोड़कर चले गए। तो यह करीब आठ नौ पृष्ठों में कमलेश दत्त त्रिपाठी की महत्वपूर्ण भूमिका आशीर्वचन के रूप में यह जो इन्होंने प्राप्त की है दोनों युवा संपादकों ने, उससे यह किताब बड़ी ही संग्रहणीय बन गई है। और दोनों की अच्छी भूमिका तो है ही, संपादक भूमिका संपादकीय के रूप में, इसके साथ ही जो लेख इसमें हैं, दोनों ने अलग अलग भूमिकाएँ लिखी हैं, दोनों ने अध्ययन अच्छा किया है इस विषय का, इससे एक तरह से अभिनिवेश लगता है। तो मैं बचता हूँ अब आजकल नई किताबों के बारे में बोलने से, पर इस किताब पर कुछ कहना समीचीन लगा। इसमें व्याकरण दर्शन पर जयशंकर लाल त्रिपाठी का, धात्वर्थ दर्शन पर धर्मदत्त चतुर्वेदी का, भर्तृहरि और भर्तृहरि और उनके भाषा दर्शन पर मेरा, और संस्कृत शब्दानुशासन से हिंदी शब्दानुशासन तक इस शीर्षक से सुद्युम्न आचार्य का, इस प्रकार के लेख हैं। और सभी इस विषय में जो जाने माने विद्वान हैं उनके लेख हैं, जो इसमें इस क्षेत्र में कार्य करते रहे हैं, उनसे संपर्क करके ये लेख प्राप्त किए गए हैं। और पांडे शशिभूषण शीतांशु ने भर्तृहरि के भाषा चिंतन और आधुनिक पाश्चात्य भाषा विज्ञान, इसको लेकर के लंबा लेख लिखा है, जिसमें उन्हें सस्यूर, चाम्स्की, हैलिडे, देरिदा, इन चार बड़े भाषा वैज्ञानिकों या दार्शनिकों के मतों की भी मीमांसा की है। और उसी तरह से प्रसन्न कुमार चौधरी ने जो है कौतुक के पर्वत का सैलानी लुडविग विटगेंस्टाइन, विटगेंस्टाइन का बड़ा हव्वा है आजकल आधुनिक दार्शनिकों में, और भाषा के संबंध में भी बहुत महत्वपूर्ण सूत्र विटगेंस्टाइन देते हैं। सूत्र में कई बार लिखते या बोलते थे विटगेंस्टाइन, और उनकी व्याख्या अपने आप में बड़ी टेढ़ी खीर हुआ करती है विटगेंस्टाइन के जो सूत्र वाक्य हैं उनकी। प्रसन्न कुमार चौधरी ने यह काम किया है। सभी लेख इसमें नवीनता लिए हुए हैं। और इस नाते एक और अच्छी बात यह है कि रामविलास शर्मा पर भी लेख है, नीतेश यादव का, भारतीय भाषा चिंतन की परंपरा। तो इस प्रकार से संस्कृत काव्यशास्त्र में शब्दार्थ चिंतन की परंपरा पर भी लेख है भुआल निर्मल का। बहुत सारे आयाम, उनमें से कुछ अछूते पक्ष भी भारतीय भाषा चिंतन के इस पुस्तक में समेटे गए हैं। भारतीय भाषा चिंतन पर अनेक पुस्तकें छपी हैं।
और अच्छा काम हुआ है, वाक्यपदीयम पर भी बहुत अच्छा काम हुआ है। पूना में जो सेमिनार हुई, उसके लेखों का संग्रह अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। मिथिलेश चतुर्वेदी जी ने जो काम किया है और स्वयं उन्होंने जो काम किया है, उन्होंने जो संगोष्ठी की कार्यवाही संपादित की है, वे बहुत महत्वपूर्ण कार्य हैं इस इस क्षेत्र में। पंडित विद्यानिवास मिश्र की पुस्तक है भारतीय भाषा चिंतन पर। उनके अनुज दयानिधि मिश्र ने भारतीय भाषा चिंतन पर अच्छी पुस्तक संपादित की है। उस पर मैं <clears throat> बोल चुका हूँ यूट्यूब के अपने इसी चैनल पर। ये अच्छे काम हो रहे हैं। कुछ सर्वेक्षणात्मक कार्य हुए हों, कुछ ऐसे लोगों के द्वारा कार्य किए गए हैं जिन्होंने कि शास्त्र, वाक्य पदियम आदि गुरुमुख से नहीं पढ़ा है, पर समझना सभी चाहते हैं, क्योंकि यह युग की मांग है कि भर्तृहरि के भाषा चिंतन पर बात हो और उसको पश्चिम जो इस समय कह रहा है, उसमें पश्चिम को पश्चिम की शब्दावली में उत्तर देने के लिए भी तैयारी की जाए वाक्यपदीयम के आधार पर। यह जो अब अनुभव किया जा रहा है, उस दृष्टि से वह कार्य थोड़ा सा इस किताब के द्वारा कुछ और आगे सरका है। इसलिए मैं दोनों संपादकों के प्रति शुभकामना प्रकट करता हूँ और यह अध्येतव्य संग्रहणीय ग्रंथ है। इसके प्रकाशन संपादन के लिए उन्हें धन्यवाद भी देता हूँ। दूसरी पुस्तक अरुण कुमार निषाद की आई है। मेरे पास ये भी युवा उत्साही अध्येता हैं और अनेक युवा विद्वान संस्कृत के आधुनिक संस्कृत साहित्य को लेकर रुचिशील हैं, उत्साह से कार्य कर रहे हैं, क्योंकि उनके पहले की पीढ़ी ने आधुनिक संस्कृत साहित्य की उपेक्षा की। कुछ ही उसमें अपवाद हैं, जो सबसे पुरानी पीढ़ी है, उसमें मेरे गुरु प्रोफेसर रामजी उपाध्याय थे, जिन्होंने कि आधुनिक संस्कृत साहित्य पर बहुत कार्य किया, कराया। और फिर जगन्नाथ पाठक हैं, अन्य लोग हैं, पर मूलतः जो पुरानी पीढ़ी के पंडित जन थे, उन्होंने आधुनिक रचना कर्म जो संस्कृत का है उसकी उपेक्षा की। ये जो युवतर पीढ़ी संस्कृत की है, उसमें से अनेक पंडित, अध्येता, समीक्षक नए संस्कृत के साहित्य पर काम कर रहे हैं। उनमें से कुछ ऐसे हैं जिन्होंने शास्त्र परंपरा, प्राचीन शास्त्र परंपरा का भी अवगाहन किया है और वे समकालीन संस्कृत साहित्य पर भी ध्यान रखते हैं। यह अच्छी बात है। अरुणकुमार निषाद।
उन्नीस सौ चौरासी में इनका जन्म हुआ और नेट पीएचडी ये हैं, पत्रकारिता में डिप्लोमा कर चुके हैं। बड़ी उपलब्धियाँ इनकी हैं, प्रकाशन इनके लेखों के रूप में बहुत सारे हैं। विदेशों में भी इन्होंने शिरकत की है आयोजनों में <clears throat> और हस्ताक्षर नाम से ई मासिक पत्रिकाएँ संपादित करते रहे हैं। सम्यक भारत मासिक पत्रिकाएँ संपादक करते रहे, इरा ई मासिक पत्रिका के उप संपादक रहे हैं, उप संपादक के रूप में इन पत्रिकाओं से जुड़े रहे हैं और नाट्य निर्देशक भी ये हैं, उत्साही हैं और ये समकालीन साहित्य का अध्ययन करते रहे हैं। यही इनका विशेष परिचय है। समकालिक संस्कृत साहित्य विचार और विमर्श शीर्षक से इनकी यह पुस्तक है और यह शोपीजन इसका प्रकाशक है। शोपीजन के द्वारा यह पुस्तक प्रकाशित की गई है, आसानी से उपलब्ध हो सकती है। शोपीजन यह अहमदाबाद गुजरात में इसका कार्यालय है इस प्रकाशक का और प्रथम संस्करण इस पुस्तक का 2024 में प्रकाशित हुआ है। 310 रुपया इस किताब का दाम है। इसमें अरुणकुमार निषाद ने समकालीन संस्कृत साहित्य के <clears throat> की जो एकदम नई रचनाएँ हैं उन पर समीक्षाएँ कुछ की हैं और उन्होंने दो अच्छे पंडितों से, कवियों से नांदी वाक और पुरोवाक लिखवाए। बहुत आवश्यकता नहीं होती है, आपका काम बोलता है, पर इसमें ताराशंकर शर्मा पांडे जो कुलपति हैं श्री कल्लाजी वैदिक विश्वविद्यालय निम्बाहेड़ा चित्तौड़गढ़ के और निवर्तमान प्रोफेसर हैं साहित्य विभाग राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय जयपुर के, उनका दो पृष्ठ का नांदी वाक्य इसमें है। उन्होंने आधुनिक काल के संस्कृत भाषा के साहित्य पर चर्चा की है। पुरोवाक निरंजन मिश्र का है, जाने माने संस्कृत के उपन्यासकार, कथाकार, वो महाकवि हैं, दो महाकाव्य उनके प्रकाशित हैं। योग्य लोगों से इन्होंने सुभाषीर्वचन लिखवाए हैं। अपने समय के एक अच्छे कवि और समीक्षक कौशल तिवारी से भी इन्होंने दो पेज में सम्मति लिखवाई है। उसके बाद अपनी बात कही है दो पेज में और उसके पश्चात इसमें तीन भागों में यह पुस्तक है। सौ एक पृष्ठ की तो कुल पुस्तक ही है। उसमें पहले खंड में चार लेख आधुनिक संस्कृत साहित्य की चार गद्य रचनाओं पर हैं। दूसरे खंड में पद्य रचनाओं पर लेख हैं, पाँचवें लेख से लगा करके और तेईसवें लेख पर बहुसंख्य लेख इसमें संस्कृत की पद्य रचनाओं पर हैं, खंड काव्यों और मुक्तक काव्यों पर। तो तीसरे खंड में दो लेख नाट्य रचनाओं पर हैं।
कुल मिलाकर के 25 लेख जो रिव्यू जिसको कहते हैं, समीक्षात्मक लेख हैं, जिसमें कुछ तो विहगावलोकन किया गया है, परिचय दिया गया है और कुछ समीक्षा महत्वपूर्ण विचार बिंदु लेकर के की गई है। यह शीर्षकों से भी पता चलता है कि भाषा का तेवर नया है अरुण कुमार निषाद का। मामकीनम ग्रहम समय का सार्थक स्वर, युवा मन के उड़ान की अभिव्यक्ति सहपाठिनी सहपाठिनी यह कहानियों का संकलन है प्रमोद कुमार जी का। अनुभव की मिट्टी पर उपजी लघु कथाएँ, शेषा कथांश, रक्तशाटी धारिणी माता, जीवन के यथार्थ से संवाद करती कहानियाँ, यह ऋषिराज जानी का कहानी संग्रह है। इस तरह से ये आधुनिक संस्कृत कहानियों पर, गद्य पर चार लेख हैं। बाकी कुछ जो कविताएँ हैं उन पर लेख हैं। अरण्य रोदनम, निस्यंदिनी, बालगीत, गंगा जीवन सौरभम, समर क्षेत्रम, इन पर कहीं ज़िंदगी का कोलाज, कहीं वैज्ञानिक दृष्टिकोण से जोड़ती कविताएँ, अनुभव के धरातल से प्रस्फुटित कविताएँ, इस तरह के शीर्षक, उपशीर्षक देकर के इन पर समीक्षाएँ लिखी हैं। इन्होंने, अरुणकुमार निषाद जी ने। आगे अच्छा काम ये करेंगे, आधुनिक संस्कृत साहित्य का, और बड़ी रचनाओं का अध्ययन करेंगे, ऐसी आशा बंधती है। महान कवि भी हुए हैं समकालीन जगत में, संस्कृत में बड़े कवि हुए हैं, प्रौढ़ कवि बहुत हुए हैं, उनका अध्ययन भी किया जाना चाहिए। उनका अध्ययन उसी प्रकार से उपादेय हो सकता है जिस प्रकार से कि हम माघ भारवी, श्रीहर्ष आदि के महाकाव्यों का अध्ययन करके और अपने आप को संपन्न बनाते हैं। आधुनिक संस्कृत साहित्य भी उसके अध्येताओं को इसी प्रकार से संपन्न बनाए। इस कामना के साथ आज के इस वक्तव्य में इन दो कृतियों पर अपनी बात मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। दोनों ही पुस्तकें संग्रहणीय हैं, इसलिए मैंने एक झलक बताने के लिए इन दोनों पर कुछ कहा। आप सभी सुधी श्रोताओं को बहुत धन्यवाद। नमस्कार।